हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है the Bharat Talks पे। बात करें यहाँ पे कर्नाटक में जो यहाँ पे high court है वो लगातार यहाँ पे hijab के लिए यहाँ पे सुनवाई कर रहा है कि भाई यहाँ पे इसको अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे। अभी उन्होंने यहाँ पे पूरी तरह से रोक लगा रही है। ऐसे में नए नए यहाँ पे तर्क यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, नई नई दलीलें यहाँ पे पेश हो रही है कोर्ट के अंदर। और ऐसी एक दलील यहाँ पे पेश हुई जब ये कहा गया कि कल यहाँ पे जुम्मा है तो ऐसे में यहाँ पे hijab की अनुमति दी जानी चाहिए। और यहाँ पे बुर्का विवाद में यहाँ पे कोर्ट के अंदर कुरान और हदीसों का यहाँ पे हवाला दिया गया। अब मैं आपको सबसे पहले बता दूं, कर्नाटक high court में दसवीं सुनवाई यहाँ पे खत्म हो गई और यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे दलीलें पेश करते हुए hijab के समर्थन में वरिष्ठ वकील है जो कामत है, उसने कुरान और हदीसों का भी हवाला दिया। जैसे ही कोर्ट ने कहा कि कल ढाई बजे हम बाकी याचिकाकर्ताओं का सुनवाई करेंगे, वहीं एडवोकेट कुलकर्णी ने हस्तक्षेप करते हुए कहा कि कल जुम्मा है, माई लॉर्ड कृपया कल hijab पहनने की अनुमति दें। अब देखिए वही बात, बात निकल के आ रही है। कहा जा रहा था कि स्कूल कॉलेज में केवल एक ड्रेस कोड को फॉलो करना चाहिए, लेकिन उसके बाद में अब ये हो रहा है कि यहाँ पे शुक्रवार है तो शुक्रवार को अनुमति दे। जैसा पहले कहा जा रहा था कि यहाँ पे शुक्रवार के लिए अनुमति मांगेंगे, फिर बोलेंगे जुम्मे की नमाज यहाँ पे अनुमति दी जाए, तो इसी तरह से यहाँ पे होता हुआ अब दिख रहा है। कामत ने यहाँ पे hijab का बचाव करते हुए कुरान और हदीस का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि हदीस कुरान के समान ही महत्व रखता है। अध्याय बारह के आयत नंबर चौबीस इकतीस में समझाया गया है कि कैसे आयशा इसे पहनती थी। आयशा पैगंबर मोहम्मद की पत्नी है, ताकि शरीर, चेहरे, गर्दन और छाती पर पर्दा रखने के लिए और सर ढक-, ढके हुए हो, इसके लिए यहाँ पे hijab बुर्का ये सब पहनती थी। इसके अलावा कामत ने यहाँ पे जो दलीलें दी उसके अंदर hijab की तुलना यहाँ पे घूंघट से कर डाली। उसको बताया कि ये घूंघट के समान ही यहाँ पे है। इसके अलावा बोला कि hijab अरबी शब्द खिमार से निकला है, ये एक घूंघट की तरह है जो सिर और छाती को ढकता है, लेकिन अभी यहाँ पे कोई अनुमति नहीं मिली है और अब यहाँ पे आज सुनवाई होगी। खैर आपका क्या कहना है इस मामले में, नीचे आप कमेंट जरूर करें। क्या आपको नहीं लगता कि यहाँ पे स्कूल या कॉलेज कोई भी हो उसके अंदर एक ड्रेस कोड को यहाँ पे फॉलो करना चाहिए? लेकिन जब ड्रेस कोड की बात आती है तो ये यहाँ पे hijab को अलग वे में यहाँ पे ले जाते हैं कि यहाँ पे उसको बैन करने की मांग करें, ये करें। बात चल रही है कि यहाँ पे स्कूल कॉलेज में एक ड्रेस कोड फॉलो होना चाहिए, लेकिन मुख्य मुद्दा जो है उसको भटकाया जा रहा है और अलग तरीके से उसको पेश किया जा रहा है। आपका जो भी कहना है इस मामले में नीचे आप कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें, सभी तक पहुंचाए। जाने से पहले काम जरूर कर दे, चैनल पर नया सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर दे, पास में जो घंटी का निशान उसको जरूर दबा दे ताकि ना हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।